नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर झारखंड से आपको बता रहे हैं, जहां आज champai soren सरकार का फ्लोर टेस्ट होना है। champai soren को आज बहुमत साबित करना है, जिसको लेकर आज hemant soren खुद विधानसभा पहुंचे हैं और विधानसभा से जमकर गरजे हैं hemant soren. उन्होंने अपनी गिरफ्तारी को गलत बताया। इसी के साथ उन्होंने बड़ा बयान ये दिया कि मेरी गिरफ्तारी में राजभवन भी शामिल है। साथ ही कई बड़े-बड़े बयान दिए, पर फ्लोर टेस्ट से पहले hemant soren को हाईकोर्ट से बड़ा झटका लगा है। दरअसल hemant soren अपनी गिरफ्तारी के खिलाफ हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया था, जिसको लेकर आज हाईकोर्ट में सुनवाई हुई और कोई भी राहत hemant soren को नहीं मिली है। ईडी से जवाब मांगा गया है, जिस पूरे मामले को लेकर अगली सुनवाई 12 तारीख को होगी। तो तमाम बड़ी अपडेट आपको बताएंगे। मेरे साथ जुड़े हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. एक तरफ फ्लोर टेस्ट होना है, लेकिन उससे पहले ही हाईकोर्ट से बड़ा झटका लग गया।
देखिए, हाईकोर्ट से झटका इसलिए लगा है क्योंकि साक्ष्य और सबूत इनके खिलाफ है और हिंदुस्तान की राजनीति में सबको वो केजरीवाल सिंड्रोम हो गया है। खुद जेल में बंद है और विधानसभा के अंदर आकर के ये जज बन गया कि मेरी गिरफ्तारी इलीगल है, मुझे फंसाया गया है। और सबसे बड़ी चीज, इन्होंने घोषणा की है, लेकिन देखना यह है कि ये घोषणा पे अपना अडिग रहते हैं या नहीं रहते हैं।
कह रहे हैं मैं राजनीति छोड़ दूंगा।
राजनीति इनको संन्यास लेना ही पड़ जाएगा। अगर ये अपने वचन के पक्के हैं तो इनको संन्यास लेना पड़ जाएगा। तीन-तीन केसेस हैं और एक केस में तो आपने खुद हाईकोर्ट में जाकर के ये एक्सेप्ट कर लिया कि भाई गलती हो गई। खुद खनन मंत्री और अपनी ही कंपनी को आपने खनन जो है अलॉट कर दिया, पकड़ी गई चोरी, तो आप जाकर के कोर्ट में कह रहे हो कि भाई गलती हो गई, हम इसको वापस लेते हैं। भैया आपने गलत काम तो किया, लेकिन आप देखिए, इसको कहते हैं कि पब्लिक डोमेन में, सामाजिक जीवन में निर्लज्जता की यह पराकाष्ठा है। कोई आदमी जेल चला गया है, उसे हाईकोर्ट से झटका लगा है, हाईकोर्ट से कोई राहत नहीं मिली, और आप विधानसभा के अंदर आकर के लंबी लंबी डींगे हाँक रहे हैं, कह रहे हैं कि मैं आदिवासी हूं, आदिवासी को सताया जाता है, बस विक्टिम कार्ड खेलना शुरू कर दिया।
दो तीन बड़े-बड़े बयान है वो बताते हैं। उन्होंने कहा है कि मेरी अगर गलती साबित होगी तो मैं राजनीति नहीं झारखंड छोड़ दूंगा। उन्होंने ये भी कहा कि साबित करें कि मेरे खिलाफ कोई जमीन लिखी भी गई है।
देखिए, ये तो कोर्ट का मसला है, ये कोर्ट में साबित होगा। hemant soren के कहने से, बीजेपी के कहने से, ईडी के कहने से कुछ नहीं होता। ये जजेस तय करते हैं कि आप दोषी हैं या नहीं हैं। तो पहली चीज ये, तो अभी तो केस चलने दिया जाए, कानून के तहत कार्रवाई की गई। आपने कहा कि भाई इलीगल तरीके से हमें जो है गिरफ्तार किया गया है, और आप ये कह रहे हो कि भाई इसमें राज्यपाल भी जो है वो उसमें शामिल है, बाहर क्यों नहीं कह रहे थे? अभी केजरीवाल यही सब चक्कर में फंसा है, यही सब चक्कर में नोटिस जा रहा है उसको। लेकिन आप इस चीज को जानते हो कि विधानसभा के अंदर कही गई चीजों के ऊपर न मानहानि हो सकता है, न केस हो सकता है, न कुछ हो सकता है। इसलिए आप
लेकिन कह रहे हैं कि मैंने हार नहीं मानी है, मैं झुकूंगा नहीं, मैं आंसू नहीं बहाऊंगा, मेरी गिरफ्तारी जो है वो साजिश के तहत हुई है, सुनियोजित गिरफ्तारी की गई है।
ये जब से वो फिल्म आई ना पुष्पा वाली, तो मैं झुकूंगा नहीं, ये केजरीवाल, ये राहुल गांधी, ये जितने भी जो लोग हैं जिनके ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप है, सब पुष्पा बन गया है। सबको जो है वो डायलॉग जो है कि मैं झुकूंगा नहीं, मैं झुकूंगा नहीं। भाई झुकू झुको ना झुको उससे क्या फर्क पड़ता है? जेल के अंदर हो, शर्म नहीं आ रही, पुलिस कस्टडी में तुम्हें आना पड़ रहा है, और ये भाषण देने के लिए ही आपने ये सारा काम किया। तो ये सारी चीजें चल रही है और इस वक्त जो है वहां पे विधानसभा में बहुमत साबित करना है, और उसको लेकर के भी मैं आपको पहले ही बता दूं, अभी तो कुछ टाइम है, अभी तो असेंबली चल ही रहा है, वहां से तस्वीरें आ ही रही है। ये लोग आज विधानसभा में champai soren बहुमत साबित करेंगे बहुत कंफर्टेबली। कारण मैं बता देता हूं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने अपना प्लान बदल लिया। ये कह रहे हैं कि हमारी सरकार को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की गई। भाई किसने कोशिश की? ये आप जाकर के स्वर्गीय दुर्गा सोरेन की पत्नी से जाकर के पूछे, सीता सोरेन से। आप जाकर के वो आपके विधायक जो पब्लिक में आकर के कह रहे हैं कि भाई हम नाराज हैं, शर्तें रख करके, आपकी ही पार्टी के लोग शर्त रख करके, तो दोनों ही बातें आप खुद ही कह रहे हो। जब आप असेंबली के बाहर होते हो तो कहते हो कि हमारे पास पूर्ण बहुमत है, हमारा कोई भी विधायक जो है वो बिकने को तैयार नहीं है, और असेंबली के अंदर जाते हो तो कहते हो कि भाई यहाँ पे साजिश चल रही है। ये दोनों ही बातें तो सत्य नहीं हो सकती, लेकिन चोर आपके मन में था और इसीलिए आपने अपने विधायकों को भेड़ बकरी की तरह बस में बिठाया और हैदराबाद भेज दिए। भाई डर नहीं था तो आपने हैदराबाद क्यों भेजा? आपको तो नहीं भेजना चाहिए था। आपके सारे विधायक इतने पार्टी के प्रति कमिटेड हैं, सत्यनिष्ठ हैं, उनको जो है कमिटमेंट है, वो hemant soren को अपना नेता मानते हैं, तो फिर क्यों ऐसा हुआ? क्यों hemant soren को एक शपथ, एक समर्थन पत्र में अपनी पत्नी के नाम से और दूसरा champai soren के नाम से आपको ये करना पड़ा? तो दिक्कत तो आपके अंदर है, अपने गिरबान में झांक के देखना चाहिए।
तो क्या दिक्कत सरकार बनाने के बाद शुरू होगी?
देखिए, इस दिक्कत तो बहुत शुरू होने वाली है, वो तो भारतीय जनता पार्टी की मीटिंग हुई, इन लोगों ने बैठक किया, इन लोगों ने तय कर लिया कि भाई इस कीचड़ में नहीं जाना है। कारण मैं बता दूं, वो कारण ये था कि वहां पे सोरेन के परिवार में ही द्वंद्व चल रहा था। शिबू सोरेन, जब से ये सारी घटनाएं घटी, शिबू सोरेन चुप बैठे हुए थे, निगोशिएट कर रहे थे। वो चाह रहे थे भाई सीता सोरेन को जो है बना दिया जाए चीफ मिनिस्टर, कल्पना सोरेन के साथ नहीं थे। अब इसमें कितने टूटेंगे, कितना क्या होगा, क्या डील होंगे, क्या पैसा होगा, और ये लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी कुछ करेगी। भारतीय जनता पार्टी ने कहा कि हम नहीं करेंगे, क्योंकि अभी लोकसभा का चुनाव है, लोकसभा के चुनाव के बाद फिर असेंबली इलेक्शन होने वाला है। असेंबली इलेक्शन होगा तो उसमें ऑलरेडी हम बहुमत लेकर के आएंगे। अभी इस कीचड़ में, इस पचड़े में फंसने का कोई माने मतलब इसलिए भी नहीं है कि आप पार्टी को तोड़ भी दें और सीता सोरेन बनेगी चीफ मिनिस्टर, कोई बीजेपी का तो बनेगा नहीं। तो इसलिए इतनी कवायद करने के लिए कोई आवश्यकता नहीं है। तो बीजेपी ने अपना प्लान बदल लिया। अब champai soren बनेंगे, अब champai soren बनेंगे। अब मालूम चल रहा है कि, कि hemant soren जेल में, वो पूरी तरीके से जेल के अंदर, तो champai soren कोई hemant soren नहीं है। वो असेंबली के अंदर कह रहे हैं कि मैं hemant soren पार्ट टू हूं। भाई आपको, आप कोई पार्ट टू, भाई आप अच्छी बात है, आपको गर्व होना चाहिए, लीडर पे गर्व होना चाहिए, सबको गर्व होना चाहिए, लेकिन हकीकत क्या है?
कह रहे हैं इस बात पे मुझे गर्व है।
हकीकत यही है कि हाई कोर्ट ने आपके प्ली को रिजेक्ट कर दिया।
अब क्या होगा? हाईकोर्ट से तो झटका लगा, आज तो कोई राहत नहीं मिल पाई है, आगे सुनवाई में क्या उम्मीद लगाई जाए, क्या कुछ हो सकता
देखिए ये कह रहे हैं क्या कि हमें सबूत दो, हमें भाई कानून की जानकारी इनके वकील जो लीगल टीम है वो कोई बताता क्यों नहीं है कि ये कोर्ट के अंदर ईडी देगी, आपको क्यों बताएगी? आप तो आरोपी हो। अभी बहुत सारे नियम कानून ईडी का अलग चलता है, बाकी क्रिमिनल केस का मामला अलग चलता है। ये डिफरेंशिएट जो है ना पढ़े लिखे केजरीवाल कर पाए, इसलिए मनीष सिसोदिया, संजय सिंह सब जो है जेल के अंदर एक, एक साल हो गए इन लोगों के। तो ये सारी चीजें जो हो रही है ये बता रहा है कि ये जो सरकार चलेगी अभी फिर से वहां पे मंत्रिमंडल, अभी Congress पार्टी फॉर्म में आएगी, Congress पार्टी और भी आपको जो है नस दबाएगी, वो कहेगी कि भाई हमें जो है और भी मंत्रालय चाहिए। ये सारी चीजें इसलिए भी हो रही है कि Jharkhand Mukti Morcha के अंदर ही दो फाड़ है। ये भारतीय जनता पार्टी के लिए नहीं और या उसकी वजह से नहीं, उनके अपने इंटरनल पॉलिटिक्स की वजह से Jharkhand Mukti Morcha के अंदर एक hemant soren का हिस्सा हो गया, दूसरा सीता सोरेन का हिस्सा हो गया। सीता सोरेन के पास संख्या कम है, hemant soren के पास ज्यादा है, और इसीलिए ये निगोशिएशन चल रहा था। तो शिबू सोरेन, देखिए भारतीय जनता पार्टी वाले भी कर रहे, बड़े होशियार हैं ये लोग। वो कह रहे थे कि बि-, सरकार बिना शिबू सोरेन के आशीर्वाद से नहीं बन सकती, इसका मतलब उस समय डील चल रहा था।
और जब बीजेपी ने हाथ खड़े कर दिए, बीजेपी ने कह दिया कि नहीं हम कोई इसमें इंटरफेयर नहीं करेंगे, हम कोई अपना आशीर्वाद जो है वो नहीं देंगे, तो शिबू सोरेन को समझ में आया कि भाई अब तो हम कहीं के नहीं रहे। तो शिबू सोरेन एक दिन पहले अवतरित होते हैं, champai soren को बोला जाता है कि भाई आ जाओ, अब तुम ही बनना चीफ मिनिस्टर, अब इधर से जो कोई हमें कोई फायदा होता दिख नहीं रहा है। तो ये हार मान के ये लोग कॉम्प्रोमाइज पे गए, लेकिन कॉम्प्रोमाइज के साथ साथ सीता सोरेन के साथ के गुट के जो लोग हैं वो सामने आकर के शर्तें रख रहे हैं, मोटा मोटा मंत्रालय चाहिए होगा, बहुत सारी चीजें चाहिए होगी। तो ये मुझे लग रहा है कि hemant soren को जो झटका लगा हाईकोर्ट से, उस वजह से दूसरी चीज कि आज जो उन्होंने कहा है कि भाई मैं संन्यास ले लूंगा, तो इनको संन्यास लेने का समय भी आ गया है, क्योंकि ईडी के पास पुख्ते सबूत भी हैं, इसलिए गिरफ्तार किया जा रहा है। एक बात समझ लीजिए कि किसी भी चीफ मिनिस्टर को गर्दन को पकड़ने के लिए चाहे पुलिस हो, सीबीआई हो, ईडी हो, यह हाराकिरी नहीं हो सकता until unless you have complete proper proof. क्योंकि अगर देखिए इसे कोर्ट में आज गए, अगर कोर्ट में आज कह दिया गया होता हाई कोर्ट के द्वारा कि गिरफ्तारी इलीगल है, कहां ईडी अपना मुंह दिखाती, कहां ये भारतीय जनता पार्टी वाले मुंह दिखाते? तो ये जो है ये सिसोदिया जेल गया, कहते रह गया कि मैं तो कट्टर ईमानदार हूं, ये हूं वो हूं, पूरी मीडिया बवाल काटी, मामला कोर्ट में गया, जज के सामने सबूत आया, मामला खत्म। इसलिए ईडी जब भी इस तरह के हाई प्रोफाइल केस में गिरफ्तारी करती है तो आप यकीन मानिए कि ईडी के पास कोर्ट में साबित करने के लिए पुख्ता सबूत होगा। अब सबूत है वो दो दिन में मालूम भी चल जाएगा, जब ये जेल जाएंगे, जब बेल नहीं मिलेगा तब तो इनको इस्तीफा देना पड़ेगा, झारखंड छोड़ना पड़ेगा। अब झारखंड छोड़ करके इन्होंने कहाँ कहाँ घर बनाया है <laughs> ये देश में या विदेश में, ये ईडी को पता करना चाहिए।
जी धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो इस तरह से कह सकते हैं कि hemant soren ने राजनीति से दूरी बनाने का ऐलान कर दिया है। उन्होंने दरअसल कहा है कि अगर मेरे खिलाफ जो भी सबूत है वो साबित होते हैं तो मैं राजनीति क्या, मैं झारखंड भी छोड़ दूंगा। तो एक तरफ पहले सुप्रीम कोर्ट से झटका लगा, उसके बाद आज हाईकोर्ट में सुनवाई हुई और फ्लोर टेस्ट से पहले बड़ा झटका hemant soren को लग चुका है, कोई राहत नहीं मिली है। हालांकि कोर्ट ने ईडी से जवाब मांगा है, 9 तारीख तक ईडी को जवाब देना होगा, जिस पर 12 फरवरी को अगली सुनवाई होगी। अब देखना होगा हाईकोर्ट से और क्या-क्या बड़े झटके लगते हैं hemant soren को। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, capital TV.